Hello students, next lecture में हम लेने जा रहे हैं, ये Unit-1 का लास्ट टॉपिक है, equation reducible to partial differential equation with constant coefficient. अब आपने दो तरह के इक्वेशंस पढ़े यहाँ पर, homogeneous linear PDE with constant coefficient और नॉन होमोजीनियस। होमोजीनियस में जिसमें ईच एंड एवरी टर्म का ऑर्डर सेम हो, और नॉन होमोजीनियस जहाँ पे ऑर्डर चेंज हो जाए वो नॉन होमोजीनियस, और दोनों में सी एफ और पी आई निकालना सीखा। अब है जो हमें पास कुछ ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो हम या तो होमोजीनियस में कन्वर्ट कर पाएंगे या नॉन होमोजीनियस में कन्वर्ट कर पाएंगे, लेकिन वो ऐसे कौन से इक्वेशन है जो कन्वर्ट हो सकते हैं। तो उस इक्वेशन के लिए मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल कंसीडर किया। इस एग्जाम्पल को ध्यान से अगर देखें तो शायद ये आपको सेकेंड सेमेस्टर की याद दिला दे कि वहाँ पर हम इस तरह के इक्वेशंस पढ़ते थे। यहाँ देखिए लिखा है del cube z over del x cube. इसका मीनिंग जब ये थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव है तो इसके साथ जो मल्टीप्लाई हुआ ये मल्टीप्लाई हुआ वेरिएबल एक्स क्यूब। नेक्स्ट है del two z upon del x del y, del x del y, इसके साथ इस डेरिवेटिव के साथ जो मल्टीप्लाई है वो है एक्स वाई। अब यहाँ पर चलें तो del two z upon del y square, तो इसके साथ जो मल्टीप्लाई है वो वाई स्क्वायर की टर्म है। Derivative with respect to x, इसके साथ x multiply, derivative with respect to y तो इसके साथ वाई मल्टीप्लाई। तो इसका मीनिंग कहने का ये है कि जो भी हमारे पास डेरिवेटिव जिस भी ऑर्डर का रखा है, जैसे यहाँ सेकेंड ऑर्डर का डेरिवेटिव रखा है, किसके रिस्पेक्ट में, वाई के रिस्पेक्ट में रखा है, तो वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा। यहाँ सेकेंड ऑर्डर का derivative with respect to x y रखा है तो ये एक्स वाई से मल्टीप्लाई होगा। यहाँ derivative with respect to x three times रखा है तो ये एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई है। अगर कोई ऐसी इक्वेशन नज़र आ जाए तो इन इक्वेशंस को आप कन्वर्ट कर सकते हैं विद constant कोफिशिएंट में। ये constant कोफिशिएंट नहीं है, ये एक्स क्यूब वेरिएबल है, फोर एक्स वाई वेरिएबल है, लेकिन ये इक्वेशन constant कोफिशिएंट में चेंज हो सकती है। चेंज करने का क्या तरीका है, हम यहाँ पर कुछ सब्सटीट्यूशंस लेके चलते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में आपको सब्सटीट्यूशन बताती हूँ कि क्या लेके चल रहे हैं। एक्स के प्लेस पर हम पुट करेंगे e raise to the power u, meaning पूरा का पूरा एक्स वेरिएबल u में कन्वर्ट होने जा रहा है। तो u आप निकाल सकते हैं u equals to log x। जहां पर y है, y को आप ले रहे हैं e raise to the power v, meaning y variable v में कन्वर्ट होने जा रहा है, तो v की वैल्यू है log y। अब देखिए जब भी हम इक्वेशन की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव आता है del z upon del x। एक डेरिवेटिव निकाल के दिखाती हूँ कि क्या वैल्यू बनेगी।
Del z upon del x, और अभी बताया x जो है वो u में कन्वर्ट होने जा रहा है, तो del z upon del x निकालना है, तो मैंने इसे लिख लिया del z upon del u, del u upon del x। अब del z upon del u को तो एज इट इज छोड़ दिया, but del u upon del x तो यहाँ से निकाला जा सकता है। तो यहाँ से अगर आप निकाल लें del u upon del x, तो del u upon del x की कितनी वैल्यू आ जाएगी, वन अपॉन एक्स। इस वैल्यू को यहाँ पुट कर दिया वन अपॉन एक्स। अब इस एक्स को क्रॉस ले जाइए, यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्या लिखेंगे, x del z upon del x equals to del z upon del u। इसका मीनिंग इक्वेशन में जहां पर ये पूरा कॉम्बिनेशन एक साथ आ रहा हो, x del z upon del x, इस पूरे कॉम्बिनेशन को किससे रिप्लेस कर देना है, इसे रिप्लेस कर देना है del z upon del u से। तो पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन रिप्लेस हो गया del z upon del u से। अब सिमिलरली अब याद करिए कि del z upon del u लिख रहे हैं आप इसे, तो डेल अपॉन डेल यू इस पूरे को आप कैपिटल डी ऑपरेटर मान लीजिए। तो इसका मीनिंग ये जो पूरा कॉम्बिनेशन है वो कन्वर्ट हो जाएगा कैपिटल डी जेड में, जहां डी रिप्रेजेंट करेगा डेल अपॉन डेल यू को। अब सिमिलरली अब कहीं मान लीजिए सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव आ गया, जैसे कि हमने यहाँ लिया है या यहाँ लिया है सेकेंड ऑर्डर, तो मान लीजिए इक्वेशन में कोई सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव आ जाता है तो क्या कॉम्बिनेशन होगा पूरा, x square del two z upon del x square. तो इस कॉम्बिनेशन की value d d minus one into z, cubic आ जाए तो इसी सीरीज को बढ़ा दो d d minus one d minus two z. अब अगर हम y की बात करें, ये तो विद रिस्पेक्ट टू x बताया, सिमिलरली अगर हम y की बात करें तो पूरा कॉम्बिनेशन देखिए, जहां x del z upon del x लिखा था वहां y del z upon del y है, तो ये पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन किससे रिप्लेस हो जाएगा, d डैश z से। अब d डैश किसको रिप्रेजेंट करेगा, तो इसके लिए d को देख लो, d किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, डेल अपॉन डेल यू को, तो d डैश किसको रिप्रेजेंट करेगा, डेल अपॉन डेल वी को, क्योंकि y वेरिएबल किस में कन्वर्ट हो रहा है कम्प्लीटली v में, तो d डैश रिप्रेजेंट करेगा डेल अपॉन डेल वी। और अगर क्वेश्चन में सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव आ जाए और वाई स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई है तो इसी सीरीज को आगे बढ़ा दो, d dash d dash minus one into z. और अगर हमारे पास डेरिवेटिव इस तरह से आ जाए del two z upon del x del y, तो यहाँ किससे मल्टीप्लाई रखा होगा, एक्स वाई से, तो इसकी वैल्यू क्या रिप्लेस कर लेंगे, d d dash into z. तो जैसे ही ये रिप्लेसमेंट आप अपने क्वेश्चन में करेंगे, आपका जो कंप्लीट क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन आपको गिवन होगा, ये कंप्लीटली कन्वर्ट हो जाएगा PDE with constant coefficient में।
अब constant कोफिशिएंट में PDE अगर कन्वर्ट हो रही है तो ये PDE आप इजीली सॉल्व करना जानते हैं। constant कोफिशिएंट कैसे सॉल्यूशन निकालेंगे, z equals to C F plus P I. C F हम देख लेंगे हमारे पास कौन सा केस बनता है, होमोजीनियस बन रहा है, नॉन होमोजीनियस बनता है, और उसके बाद पी आई के हम केसेस ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो दोनों केस अप्लाई करके आंसर निकालेंगे। बट एक चीज़ का ध्यान रखेंगे, ये जो हमारे पास PDE बना विद constant कोफिशिएंट, ये हमारे पास कुछ इस तरह का बन रहा होगा जिसमें डी और डी डैश रखा होगा। तो इसका मतलब जो आंसर हमारे पास निकलेगा, ये जो z का आंसर होगा, ये z का आंसर निकलेगा आपके पास इन टर्म्स ऑफ, क्योंकि यहाँ x और y नहीं है, यहाँ u और v है, तो आंसर आएगा in terms of u and v। तो आपका कंप्लीट आंसर u और v के टर्म्स में आएगा। और लास्ट में u और v को किससे रिप्लेस कर लेना, u equals to log x, v equals to log y। तो इसका एक क्वेश्चन लेते हैं, वहां से क्लियर हो जाएगा कि हमें यहाँ पर क्वेश्चन किस तरीके से करने हैं। तो इसका एक एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। हमारे पास ये हमने एग्जाम्पल लिया, क्वेश्चन है solve x square d square two x y d d dash y square d dash square z equals to x की पावर एम वाई की पावर एन। ये भी लास्ट ईयर का ही क्वेश्चन है और ये अगेन क्वेश्चन टेन मार्क्स में है। तो आप इन वाले टॉपिक्स की इंपॉर्टेंस समझ सकते हैं कि लास्ट टू ईयर्स से या थ्री ईयर्स से ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं, होमोजीनियस, नॉन होमोजीनियस या Reducible. Reducible भी होमोजीनियस या नॉन होमोजीनियस में कन्वर्ट हो जाती है। तो अब एक्चुअली क्वेश्चन देखें ये क्या है। ये क्वेश्चन है मेरे पास एक्स स्क्वायर डी स्क्वायर, मतलब क्वेश्चन है x square del two z upon del x square plus का two x y d d dash है, इसका मीनिंग है del two z upon del x del y, y square del two z upon del y square, this is equals to x की पावर एम वाई की पावर एन। सबसे पहले देखो क्या Reducible है या नहीं है। Second order derivative with respect to x, x square से multiply, with respect to x y है एक्स वाई से multiply, with respect to y two times है वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई। इसका मीनिंग ये इक्वेशन Reducible है, ये Reducible है। अब ये जब इसको रिड्यूस करना है तो फर्स्ट स्टेप अभी डिस्कस किया था, हम पुट क्या करेंगे, हम x की वैल्यू को in terms of u, e to the power u, तो यहाँ से u की वैल्यू आपको मिल जाएगी log x, और y को हम पुट करेंगे इन टर्म्स ऑफ v, तो ये मिल गया v equals to log y। एक सब्सटीट्यूशन तो ये आ गया। अब पूरे पूरे कॉम्बिनेशन लेना है, कैसे लेना है, x del z upon del x, इसका सब्सटीट्यूशन कैपिटल डी जेड, जहां लिख लीजिए कि ये d किसको रिप्रेजेंट करता है, d रिप्रेजेंट करता है derivative with respect to u, और y del z upon del y, इसको आप लेंगे d डैश z, जहां d डैश किसको रिप्रेजेंट करेगा, विद रिस्पेक्ट टू v को रिप्रेजेंट करेगा।
अब हमारे पास सेकेंड ऑर्डर है, so x square del two z upon del x square, इसकी value d d minus one into z. Second हमारे पास है y square del two z upon del y square, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी d dash d dash minus one into z. अभी एक टर्म और है हमारे पास इक्वेशन में, ये है एक्स वाई, तो x y del two z upon del x del y, इसकी वैल्यू क्या, एक डी आ गया, एक डी डैश आ गया इंटू जेड। सारा सब्सटीट्यूशन अप्लाई करते हैं अपने क्वेश्चन में, एक सब्सटीट्यूशन ये चाहिए, एक ये अप्लाई होगा, एक ये होगा। तो देखिए क्वेश्चन में फर्स्ट टर्म क्या है, x square del two z upon del x square, और इसकी वैल्यू पुट करते हैं डी डी माइनस वन, तो ये आ गया d d minus one into z. Second term देखिए, this is two x y del two z upon del x del y, तो x y del two z upon del x del y की वैल्यू डी डी डैश, तो ये इक्वेशन में रखते हैं, this is twice d d dash into z. Third term देखिए क्या है, y square del two z upon del y square, और इस पूरे कॉम्बिनेशन को d dash d dash minus one से, तो कॉम्बिनेशन को रिप्लेस किया d dash d dash minus one into z से। राइट हैंड साइड भी चलिए, राइट हैंड साइड देखिए लिखा है x, x raise to the power m. अब एक्स क्या है, ई की पावर you, तो कर देते हैं ई की power u whole power m, ये लिख दिया। फिर क्या लिखा है, वाई, वाई क्या रिप्लेस किया है, ई की पावर we, तो ई की पावर we लिख लेते हैं और पावर एन, ये हमने कंप्लीटली रिप्लेस कर लिया। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या बनता है, तो मल्टीप्लाई करते हैं इक्वेशन की और जेड कॉमन ले लेते हैं। So this is d square minus का d two d d dash plus का डी डैश स्क्वायर माइनस का d dash into z, this is equals to e की power m u plus n v, ये बना लिया। अब इस टर्म, इस टर्म और इस टर्म को ध्यान से देखें, दिस इज होल स्क्वायर, किसका, ये होल स्क्वायर है डी प्लस डी डैश का होल स्क्वायर, दिस बचा ये टर्म और दिस टर्म, यहाँ से आपने माइनस कॉमन लेके इसे लिख सकते हो d plus d dash into z equals to e की power m u plus n v. क्या कर ले, कॉमन निकाल लेते हैं डी प्लस डी डैश को, ये कॉमन निकाल दिया तो ये बन गया d d plus d dash और minus one into z equals to e की power m u plus n v. Identify किस तरह का इक्वेशन है, कांस्टेंट टर्म प्रेजेंट है या, तो इक्वेशन है नॉन होमोजीनियस। नॉन होमोजीनियस है तो नॉन होमोजीनियस के सी एफ एंड पी आई, तो complete answer z equals to C F plus P I आएगा। तो सबसे पहले हम सी एफ देखते हैं कि सी एफ हमारे पास क्या बनता है। तो first factor d plus d dash है, तो हम लिखते हैं C F corresponding to D plus D dash, constant term नहीं है, ई की पावर ज़ीरो। अब आदत पड़ी हुई है ज़ीरो एक्स, यहाँ एक्स नहीं है, एक्स की जगह कौन सा वेरिएबल आ रहा है, यू। फर्स्ट फंक्शन लिया, डी के प्लेस पर वाई, वाई नहीं है, v, माइनस साइन प्लस है तो minus, d dash meaning x आना चाहिए, अब एक्स नहीं है, यहाँ है यू, तो ये आ गया F one v minus u. Second C F लिखते हैं, corresponding to d plus d dash minus one, constant term minus one, तो e raise to the power minus of minus one into x, x नहीं, एक्स की जगह u। Second function minus one को हाइड कर लो, डी प्लस डी डैश रह गया, ये आ गया v माइनस यू। तो सी एफ हमारे पास जो बनता है, first function f one v minus u plus e की power u f two v minus u. अब रख लो वी और यू की वैल्यू, तो वी और यू देखिए क्या था, वी और यू की वैल्यू आपके पास क्या है क्वेश्चन के according, u equals to log x रखने जा रही हूँ और v के प्लेस पर लॉग वाई, और जहाँ e की पावर u है आप उसे डायरेक्टली x से रिप्लेस कर सकते हैं। तो आ जाते हैं क्वेश्चन पर। So this is equals to f one v meaning log y minus का लॉग x प्लस e की power u meaning x f two log y minus का लॉग x, कंबाइंड कर लो, f one log y by x x f two log y by x, this is C F. C F के बाद नेक्स्ट केस पर आते हैं पी आई। अब इसके पी आई पर बात करें तो पी आई होगा one upon one upon D operator की इक्वेशन देखिए क्या है, डी ऑपरेटर की इक्वेशन है d plus d dash d plus d dash minus one. तो सबसे पहले इक्वेशन लिखते हैं, तो इक्वेशन आ गई डी प्लस डी डैश और d plus d dash minus one. अब राइट हैंड साइड चेक करिए, राइट हैंड साइड है ई की power m u plus n v, तो ये वैल्यू पुट करते हैं, this is e raise to the power m u plus n v. अब देखिए नॉन होमोजीनियस का कौन सा केस है, ये नॉन होमोजीनियस का फर्स्ट केस है, e raise to the power a x plus b y का केस फर्स्ट। तो केस फर्स्ट में क्या करना था, डी को किससे रिप्लेस करते हैं, एक्स के कोफिशिएंट ए से, और डी डैश को किससे रिप्लेस करते हैं, डी डैश को रिप्लेस करते हैं वाई का कोफिशिएंट बी से। अब यहाँ एक्स और वाई नहीं है, यहाँ यू और वी है, तो इसका मीनिंग डी को किससे रिप्लेस करेंगे, यू का कोफिशिएंट एम, और डी डैश को रिप्लेस करेंगे एन से। कर लेते हैं replace. So one upon m plus n, m plus n minus one e raise to the power m u plus n v, this is P I. Answer आ गया। बस यू और वी की वैल्यू पुट करनी है, तो क्या पुट कर लें यू और वी की वैल्यू, तो आप इसे फाइनल आंसर कैसे लिख सकते हैं, one upon m plus n, m plus n minus one ई की पावर एम यू, और देखिए यहाँ करके दिखाती हूँ, ई की power m u into e की पावर एन वी, इसको इस तरह से लिखें और इसे लिख सकते हैं ई की power u whole power m और ई की power v whole power n। E की पावर you क्या लेट कर रखा है, m, तो x की पावर m और e की पावर v को लेट किया हुआ है y, तो y की पावर n। तो इस पूरे को आप लिख सकते हैं x की पावर m y की पावर n। तो ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू आ जाती है आपकी पी आई की। और कंप्लीट आंसर कैसे देना है, कंप्लीट आंसर आपको देना है z equals to C F plus P I, जिसमें सी एफ की वैल्यू क्या है, सी एफ आपके पास ये आ रहा है, दिस इज सी एफ, और इस सी एफ में क्या ऐड करेंगे, पी आई की वैल्यू ऐड कर देंगे दिस। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं। तो जो आपके पास Reducible इक्वेशन है, बस आपको कुछ स्टेप याद रखने हैं, जो स्टेप आपके हर क्वेश्चन में कॉमन है। बस क्वेश्चन देखना है, हर एक क्वेश्चन में ये स्टेप आपके कॉमन स्टेप है। बस इन स्टेप्स को फॉलो करते के साथ ही आपकी जो इक्वेशन है वो constant coefficient में अपने आप कन्वर्ट होगी, जिसे सॉल्व करना आप ऑलरेडी सीख चुके हैं। Thank you.